सुप्रीम कोर्ट अपना काम कर रहा है ना, तो बेगानी शादी में अब्दुल्ला भाजपा और सरकार क्यों बन रही है बीच में?
हम्म।
इन्होंने कहा और हमें धमकी डराया वराया मत करो, डरते हम किसी के बाप से नहीं है, चाहे योगी आदित्यनाथ हो, चाहे अमित शाह हो, चाहे नरेंद्र मोदी हो।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
कितने बेशर्म और दुष्ट ये आदमी हो कैसे सकते हैं? ज्ञानवापी मस्जिद तोड़कर, वहां के मकानों को तोड़कर वहां के लोगों को भी सड़कों पर लाना चाहते हैं ये लोग।
हम्म।
देश में मंदिर मस्जिद मंदिर मस्जिद दलालो, यही काम रह गया तुम्हारा, भीख मांग लो कटोरा लेके। राम मंदिर के जो चंदे का जो पैसा आया है, जो चढ़ावा चढ़ रहा है, उसमें पहला अधिकार किसका है बताइए?
हम्म।
पहला अधिकार अयोध्या के उन वासियों का है जिनका मकान टूटा है।
अच्छा।
पहले अधिकारी वहां के वासी आए, अयोध्या वासी हैं, लेकिन सरकार लूट ली।
हम्म।
अयोध्या वहाँ की वीडियो आई है, माँ बहनें रो रही हैं, वो बच्चे रो रहे हैं।
जी। हम्म।
अब ये देखिए उन उनसे उनकी
मैं दिखाया आपके चैनल पे।
जी।
उनसे उनकी छत छीन ली आपने, कितने लोगों को बेघर कर दिया, और आप ये कहते हैं कि इस देश में कण कण में राम है।
हम्म।
हाँ हाँ बिल्कुल।
हम्म। आदाब दोस्तों, मैं आपके साथ ज़फ़र सिद्दीकी, आप देख रहे हैं पीआरबी। जिस तरीके से पूरे देश के अंदर राम मंदिर का मामला पूरे देश ने देखा, सुप्रीम कोर्ट ने उसमें फैसला सुनाया कि राम मंदिर वहां पर बनेगा, लेकिन क्या मुसलमान को बार-बार ये कहकर सताया जाएगा या उन्हें उलझाने की कोशिश की जाएगी या दूसरे भी धर्मों को कि अब मंदिर अब मस्जिद अब मंदिर अब मस्जिद, जिस तरीके से नारा दिया जा रहा था कि बाबरी तो एक झांकी है, काशी मथुरा बाकी है, तो अब मामला ज्ञानवापी पर आ गया और ज्ञानवापी को जो है लगातार मीडिया भुनाने का काम कर रही है। लेकिन आज मेरे साथ बात, बातचीत करने के लिए मौजूद है बाल योगी पंडित विजय शर्मा, जो हिंदू हृदय सम्राट है, और दूसरी तरफ मौलाना समीर साहब मौजूद है, यानी कि एक हिंदू समाज से ताल्लुक़ रखने वाले और एक मुस्लिम समाज से। मंदिर और मस्जिद यानी कि दोनों के लोग मेरे साथ मौजूद हैं। इन दोनों के क्या विचार हैं, इनसे ही जानना शुरू शुरुआत करते हैं। पंडित जी, कैसे देख रहे हैं कि अभी मंदिर का मामला खत्म होकर नहीं निपटा, यानी कि बाईस जनवरी अभी लेटेस्ट गई है और अब ज्ञानवापी का मामला सामने आ गया है।
देखिए, अभी अगर आप देखें तो राम मंदिर संपूर्ण नहीं बना है, हम इस मुद्दे से भी हटे नहीं हैं।
जी। अच्छा।
जब राम मंदिर संपूर्ण बना नहीं है, बाबरी मस्जिद की ईंट भी नहीं रखी गई है, पहले कोर्ट के उस फैसले का अमल होगा,
हम्म। जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था,
उसके बाद हम किसी और फैसले पे जाएंगे ना, ये इस फैसले पे हम स्टे लेके आएंगे,
हम्म। अच्छा, यानी कि रोक लगवाएंगे,
रोक लगाएंगे। पहले आप इस मंदिर और मस्जिद को क्लियर कर दो।
हम्म।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है, सुप्रीम कोर्ट अपना काम कर रहा है ना, तो बेगानी शादी में अब्दुल्ला भाजपा और सरकार क्यों बन रही है बीच में?
हम्म। हम्म। लेकिन अब तो लगातार हाँ।
मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, सरकार का क्या मतलब है इसमें बोलने का? अभी कोर्ट में मामला है,
हम्म।
कोर्ट में यह मामला है, योगी आदित्यनाथ का बयान है, क्या उसे मस्जिद ना कहें?
हम्म। जी।
क्या मजाक है भाई ये?
कह रहे हैं मस्जिद कहोगे तो विवाद होगा।
एक मिनट, अरे दलालो बेशर्मो सुनो, तुम उनकी धमकी हमें देख सुनाने मत आओ, तुम धमकी जो दे रहे हो हमको मत दो, हमारी सुनो।
हाँ। हाँ जी। चलिए सुनाइए, आप सुनाइए।
इन्होंने कहा, और हमें धमकी डराया वराया मत करो, डरते हम किसी के बाप से नहीं है, चाहे योगी आदित्यनाथ हो, चाहे अमित शाह हो, चाहे नरेंद्र मोदी हो।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
दूसरी महत्वपूर्ण बात, अभी तो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट हम जा रहे हैं राम मंदिर को लेकर, उस पर तो फैसला आने दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
राम मंदिर ही अटका हुआ है अभी, और ये ज्ञानवापी भी पहुंच गए।
हम्म।
तो सरकार क्या दो दस हजार लोगों को इजराइल भेज रही है काम करने को? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से मेरा पूछने का ये प्रश्न है, क्योंकि वो संत समाज से आते हैं, संत बा, बाल योग, अगर वो योगी हैं तो हम बाल योगी हैं, उनसे छोटे हैं।
जी। जी। हम्म।
तो वो बताए दस हजार लोगों को काम करने के लिए क्यों भेजा जा रहा है इजराइल, नौकरी करने के लिए?
हम्म। जी।
मतलब इधर यूपी में मंदिर बनेगा और अयोध्या के लोग काम करने इजराइल जाएंगे, पूछो क्यों?
हम्म।
और जितने भी वहाँ पे उनके हीरो हीरोइन है वो वहाँ दर्शन करने जाएंगे। जो राम का किरदार निभाए थे उन्हें भी दर्शन करने नहीं दिया गया।
हम्म।
मैं ये बातें इसलिए कह रहा हूं कि इतने बेशर्म और दुष्ट ये आदमी हो कैसे सकते हैं कि मंदिर नहीं बनाया है।
हम्म। हम्म।
अयोध्या में जो मकान तोड़े गए उसके मुआवजे नहीं दिए गए।
हम्म।
ज्ञानवापी मस्जिद तोड़कर वहां के मकानों को तोड़कर वहां के लोगों को भी सड़कों पर लाना चाहते हैं ये लोग।
हम्म। ये तो हिंदुओं के लिए काम कर रहा है।
जवाब दो बेशर्मो।
देश की एक बड़ी आबादी 120 करोड़ जनता है।
तो जो एक वे थलो लेते वे थलो अयोध्या में थे वे थलो नहीं है, दलाली मत करना यहाँ पे। मैं अयोध्या के उन मकानों की बात कर रहा हूँ जिन मकानों को तोड़ दिया गया, अभी तक उसके मुआवजे नहीं पहुंचे।
हम्म।
यह कोर्ट का ही पकड़ा है ना, और कोर्ट के प्रकरण में तीन एकड़ का मामला दिया गया था, लेकिन उन्होंने जमीन कितनी गायब की अयोध्या से?
हम्म। जी। हम्म।
सरकार ने इसका जवाब दे सरकार पहले, अभी इस पे ये सुप्रीम कोर्ट में जवाब दे, तब ज्ञानवापी का फैसला आएगा, नहीं तो ये सरकार की ईंट से ईंट बजा दी जाएगी।
हम्म। हम्म।
कोई फैसला ज्ञानवापी का नहीं आएगा अभी।
अच्छा।
पहले राम मंदिर पूरा बनाओ।
चेतावनी दे रहे हैं सरकार को।
सुनो बेशर्मो बात, देश में मंदिर मस्जिद मंदिर मस्जिद दलालो, यही काम रह गया तुम्हारा। भीख मांग लो कटोरा लेके, अल्लाह और राम के नाम में भीख मांगो दलालो तुम बेशर्मो। हर वक्त मंदिर मस्जिद बाग बेशर्मो, यही काम रह गया हमारे पास। हमारे यहाँ के लोग इजराइल जा रहे हैं, अभी वहां गोलाबारी चल रही है, लोग मर जाए तब हमारे हिंदुओं को इजराइल भेजने के लिए तुम मंदिर बनवाते हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या मजाक बना रखा है?
पंडित जी इतना, इतना गुस्से में क्यों है आज?
बार बार वही मुद्दा लेके आते हो, बार बार वही मुद्दा लेके आते।
क्यों बिलबिला रहे हैं इतना?
अभी एसआईटी ने अपनी रिपोर्ट दी है, ठीक, मुख्यमंत्री को कैसे मालूम चल गया कि रिपोर्ट में क्या है,
हाँ। हम्म। सार्वजनिक है वो रिपोर्ट पूरी।
क्या है उसमें
ये बताया जा रहा है कि दस, दस चीजें ऐसी पाई गई है जो मंदिर से रिलेटिव है।
रिलेटेड है।
हम्म।
रिपोर्ट सार्वजनिक कैसे की गई बिना कोर्ट को दिखाए, बिना कोर्ट में पेशी हुई ये सार्वजनिक कैसे हो जा रही है रिपोर्ट?
हम्म।
हाई कोर्ट पे सवालिया निशान है फिर तो ये।
जी।
इलाहाबाद हाई कोर्ट ये बात का जवाब दे कि या मैं इसके लिए सुप्रीम कोर्ट जाऊं कि जब तक कोई जांच कमेटी के फैसला नहीं आता, ये रिपोर्ट सार्वजनिक करता कौन है, किसके आदेश पे होते हैं, क्या वहां के अफसर कोर्ट की मानते हैं या सरकार की मानते हैं?
हम्म। हम्म।
सवाल तो अब ये बन रहा है, पहला मुद्दा।
हम्म। जी।
और वही अफसर, क्योंकि राम मंदिर का मुद्दा अभी खत्म नहीं हुआ है और ईडी सीबीआई एक्टिव हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
मैं आपसे एक सवाल करता हूं, देखो मैं बहुत सीधा साधा आदमी हूं, मैं एक सवाल करता हूं, देश में और कोई काम नहीं है?
जी। हम्म।
मैं पूछना चाहता हूं, देश में और कोई काम नहीं है? उत्तर प्रदेश में रोज बेरोजगारों की भर्ती निकाली है, ये डेटा निकाल दें, रेलवे में एक भर्ती दिखा दें।
हम्म।
आप इन मुद्दों को देखो, मैं ज्ञानवापी को लेकर बहुत सीरियस हूँ।
हम्म।
पूछो क्यों?
क्यों?
क्योंकि अब नहीं होना चाहिए ऐसा कुछ, क्योंकि राम मंदिर बनते हुए हमने देखा है, राम मंदिर उस जगह पे नहीं बनी जिस पे विवादित का फैसला आया था।
अच्छा। हम्म। हम्म।
यही मैं बता दूं, मंदिर हम वहीं बनाएंगे।
हम्म।
अरे योगी जी एक बात बताइए, आज मैं आपसे पूछता हूं, राम मंदिर के जो चंदे का जो पैसा आया है, जो चढ़ावा चढ़ रहा है, उसमें पहला अधिकार किसका है बताइए?
हम्म। साधु संतों का है।
नहीं, पहला अधिकार अयोध्या के उन वासियों का है जिनका मकान टूटा है।
अच्छा।
पहले अधिकारी वहां के वासी हैं, अयोध्या वासी हैं, लेकिन सरकार लूट ली योगी जी।
हम्म।
और इसीलिए इस बार भी मंदिर इसीलिए बनवाई जा रही है कि पहले बार में मुंह लग गया है ना पैसा।
हम्म। अच्छा।
ये मंदिर मस्जिद नहीं तोड़वा के बनवा रहे हैं, ये ये पैसे कमाने के जरिए बना रहे हैं।
तो क्या बनवा रहे हैं? अच्छा।
पैसा कैसे आए, फैक्ट्री खोले धर्म।
तो क्या मतलब फैक्ट्री खोल रहे हैं क्या?
मैं, मैं सुनो, योगी आदित्यनाथ को ये बयान देना अच्छा लगता है।
हम्म।
इजराइल जा रहे हैं बच्चे, उस पर बयान नहीं दे पा रहे हैं क्या?
हम्म।
मुंह पे लकवा मार गया है क्या? और भाई सीधी बात है, लोग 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 कहते हैं, हाँ?
मस्जिद के लिए आप इतना क्यों बोलते हैं तो बताइए पंडित जी, आप मस्जिद के लिए इतना क्यों बोलते
हम मस्जिद के लिए नहीं बोल रहे हैं, हम संविधान के लिए बोल रहे हैं।
हैं? हाँ।
हम उन्नीस सौ इक्यानवे वाले एक्ट पे बोल रहे हैं, जिस पे कहा गया था कि बाबरी मस्जिद का जो भी मामला हो गया, अब इसके बाद जो जहाँ पे है वहीं पे।
अच्छा। हम्म। हम्म।
बार बार ये विवाद लाते क्यों हो?
हम्म।
अब अगर ये विवाद करना है तो हमारे कहने का मतलब एक उसका पक्ष भी होगा, मस्जिद का एक हिंदू पक्ष भी होगा, वो दो अपना कोर्ट में जाए।
हम्म। हम्म।
ये सरकार के मंत्री और मुख्यमंत्री क्यों अपने ऐसी तैसी करवा रहे हैं इसमें?
अच्छा पंडित जी आप
भाग बेशर्मो, भाग बेशर्मो, भाग योगी आदित्यनाथ बेशर्म दलाल। तुम उस पे बोलो ना कि दस हजार बच्चे इजराइल के जा रहे हैं, तुम्हारे मामा की शादी है क्या?
हम्म।
और मैं आज बता दूं, हमारे हिंदू बच्चों को अब गू साफ करना पड़ेगा इजराइलियों का, इसलिए तो जा, और क्या, इसलिए तो जा रहे हैं।
अच्छा।
हिंदू राष्ट्र में सभी लोग जाएंगे इजराइल, इस्लामिक जितने भी इस्लामिक कंट्री हैं वहाँ गू साफ करेंगे, यही हमारा खास काम बचा है।
चलिए पंडित जी आपके पास आऊंगा, हमारे साथ एक मौलाना समीर साहब भी है। क्या क्या हाँ जी।
और मैं एक लाइन, एक लाइन, मौलाना समीर साहब,
हम्म।
मैं आपको वचन देता हूं इस बात का,
हम्म।
कि जो आपके अंदर एक डर है और एक जो डर बनाते हैं ये लोग कि मुसलमान बोलेगा या मुसलमान, तो उसके मैं दावा करता हूं कि आपके ऊपर एक डंडा उठने से पहले हम हमारे खून बह जाएंगे।
हम्म। हम्म।
ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं।
अच्छा।
आप इस देश में हमारे भाई हैं, ये विश्वास है बाल योगी का।
हम्म।
हम दोनों साथ मिलकर
ये साधु और दाढ़ी वाले एक साथ, मतलब हाँ।
नफरत की, देखिए उधर गीता और कुरान साथ रखी है,
जी।
नफरत की इस राहों में मोहब्बत की दुकान है ये। आज मैंने इनको क्यों बुलाया?
हाँ।
मैं चाहता तो ये इंटरव्यू अकेले कर सकता था, लेकिन मैं आज इनको बता दूं कि ये इन, राम इनके भी हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो वैसे वैसे अगर ये कहते हैं ना हिंदू पक्ष कि राम सबके हैं, तो वैसे ये भी इनको भी मानना पड़ेगा कि अल्लाह सबके हैं।
जी। बिल्कुल।
अगर आप किसी को किसी भी धर्म के भगवान को अपना बताते हैं तो आप पे ये हिम्मत होनी चाहिए कि आप भी उसके रीति रिवाजों को न अपनाएं।
हम्म। हम्म।
और मैं आज एक बात और यहाँ पे कह दूं कि ये मोहब्बत का हाथ है, ये ऐसे नहीं छूटने वाला।
हम्म। हम्म।
नहीं, ये हिंदुस्तान, ये हिंदुस्तान और ये भारत, यहाँ तो हमें शुरू से जो हम इसकी जिस प्राकृतिक और यहाँ के समाज में जो पढ़े हैं, तो यहाँ तो कण-कण में राम है।
अच्छा। हम्म। जी। हम्म।
यहाँ कण-कण में राम जब बताए जाते हैं और जब मेरे हिंदू पक्ष, मेरे हिंदू भाइयों की भावनाओं से जब खेला जाता है, अब ये देखिए कि क्या शंकराचार्यों से बड़े मोदी हो गए, धर्म की बात करें तो, कि जैसे कि बागेश्वर महाराज ने तुरंत पलटी मारी कि अगर वो देश के प्रधानमंत्री हैं तो धर्म के प्रधानमंत्री वो चारों शंकराचार्य हैं, वो चार वेद हैं आपके, जो चार वेद हैं चारों शंकराचार्य हैं आपके, आप उनकी बात को नकार रहे हैं तो आप सोचिए कि आप अपने लोगों को ही दो अलग कर रहे हैं।
हम्म। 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 जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
आप हिंदू मुस्लिम पे आए थे, मंदिर मस्जिद पे आए थे, आज आपने राम मंदिर पे अपने ही लोगों को हिंदू तुष्टिकरण किया कर दिया है भारतीय जनता पार्टी ने।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर ये हिंदू खुद अपनी गहराई से दिल से सोचे तो।
हम्म। ज्ञानवापी का मामला आ गया मौलाना अब।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये देश संविधान से चलता है, मंदिर मस्जिद से नहीं चलता।
जी। हम्म।
और संविधान उन्नीस सौ इक्यानवे का मेरे पास एक्ट जो है वो बाबरी के बाद में यही कहता है कि इस देश में जितने भी धार्मिक स्थल हैं वो एज it is ऐसे ही रहेंगे जैसे वो हैं।
हम्म। जी। हम्म।
साहब, सुप्रीम कोर्ट ने क्या है जजमेंट दिया इस पे?
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने सबसे बड़ी बात तो याचिका ली नहीं,
नहीं ली
हम्म।
याचिका से मना कर दिया।
हम्म।
तो उसके बाद में जब सुप्रीम कोर्ट जिस चीज़ को निराधार करके याचिका ही नहीं लेती है तो हाई कोर्ट, एक हाई कोर्ट आपने देखा कि गुजरात हाई कोर्ट का फैसला आया था
जी। जी, बिल्किस बानो।
बिल्किस बानो पर, और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है मुझे शर्म आती है।
बिल्किस बानो पर,
मामा साहब ये बात हुई थी ना,
हम्म। हम्म।
ठीक, हाँ यही बात है कि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि ये इस बच्ची को न्याय नहीं मिला तब तक हम मुझे मुझे शर्म आती है कि इस इस सालों इतने सालों तक ये बच्ची क्या कहते हैं इस न्याय के लिए बिखरी है।
क्या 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 फैसला आया था बता दीजिए आपने मुझसे, इतने सालों तक।
हम्म।
और उस पर फिर आप 26 जनवरी के दिन, मैं आपको बता दूं, कल की 26 जनवरी मेरे दिल में थी और कहीं नहीं निकला और यही चीज़ सोच रहा था।
हम्म। हम्म।
मेरे बच्चे मेरे घर में मेरी मेरी जो महरम है हमारी मेरी बेगम है हमारी, उनको भी यही कह रहा था कि मैंने देखो आज एक साल हो गया।
बेगम।
हम्म।
वो एक साल है जहाँ नरेंद्र मोदी जी ने 26 जनवरी पर लाल किले की पीठ से बयान दिया था और कुछ ही घंटों बाद बिल्कुल आज़ाद करा दिया गया।
उनको आज़ाद करा दिया गया। हम्म।
और आज वही एक साल हुआ है उस बच्ची के, वो ग्यारह अपराधी पहुंच चुके हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये संघर्ष जारी रहेगा।
कल राष्ट्रपति मौजूद महोदय ने भी मौजूद थी वहाँ पे।
हम्म।
हाँ, तो यही चीज़ है कि ये
कल देश की राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति वहाँ मौजूद नहीं थी।
हम्म।
पूछिए मौलाना साहब से आप।
जी। हाँ।
तो ये कुछ ना कुछ ये जो परिवर्तन हो रहा है, ये भारतीय जनता पार्टी का परिवर्तन देश को, अगर देखो आपको बता दूं कि हिंदू मुस्लिम से हटके भारतीय जनता पार्टी राजनीति करती है तो उसकी राजनीति कभी इस देश में सक्सेस नहीं है।
हम्म। हम्म। ज्ञानवापी पर क्या अपनी विचार रखेंगे पंडित जी?
देखिए, पहले तो बाबरी मस्जिद बनेगी मौलाना साहब, फैसला पहले बाबरी मस्जिद का होगा, उसके बाद मंदिर पूरी बनेगी।
हाँ। हम्म।
देखिए राम
हाँ।
सुनिए, रा, राम
मंदिर पे, राम मंदिर पे कित, कितना
हाँ।
मंदिर, राम
घोटाला किया।
हाँ।
आप ये बताइए कि जो राम मंदिर के अयोध्या आपने उजाड़ कर, अयोध्या वहाँ की वीडियो आई है, माँ बहनें रो रही हैं, वो बच्चे रो रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
अब ये देखिए उन, उनसे उनकी,
मैं दिखाया आपके चैनल पे।
जी।
उनसे उनकी छत छीन लिया आपने, कितने लोगों को बेघर कर दिया, और आप ये कहते हैं कि इस देश में कण कण में राम है।
हम्म।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
तो सबसे बड़ी बात तो ये बात आहत
और देखिए राम वहां लगे हुए हैं, दिलों में राम रहते हैं।
हम्म।
देखिए हम
हाँ।
राम के चरित्र,
फेंकते नहीं सड़कों पे, राम दिलों में है।
हाँ। हम्म।
भाई मोहम्मद हमारे, हमारे Islam में मोहम्मद साहब कोई अल्लाह नहीं है, वो एक हमारे जीवन का चलने का चरित्र है।
हम्म। हम्म।
वो जो बयां करते हैं, अगर मोहम्मद साहब को समझने की अगर कोई प्रेरणा करता है तो वो छवि है कि इंसानियत पे चलने की।
हम्म। जी। हम्म।
जैसे वैसे ये, ये, राम
और वैसे ही वही राम आपके यहाँ, राम आपके यहाँ हो क्या रहा है, जो बचपन में हमने, मैंने लिखा है, मेरे ट्विटर हैंडल पे लिखा हुआ है कि मैंने जो रामानंद सागर की रामायण में राम को देखा, कहीं बहुत सी जगह मैंने पढ़ा राम को, ये आप क्या कर रहे हो इस देश में?
हम्म। जी। हम्म। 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 जी।
राम के चरित्र को खुद भारतीय जनता पार्टी राम को चुनावी मुद्दा बनाकर राम के नाम पर इस देश में हिंदू मुस्लिम में फाड़ कर कर, और इस आज ये स्थिति हो चुकी है कि लोग अपने धार्मिक गुरुओं को ठुकरा रहे हैं।
हम्म। चलिए मौलाना, अच्छा पंडित जी, और ज्ञानवापी पर जिस तरीके से पूरे देश के अंदर माहौल बनाया जा रहा है लोकसभा चुनाव से पहले, क्या ज्ञानवापी का मुद्दा इस तरीके से ही गरमाया जाएगा?
एसआईटी की रिपोर्ट आने दीजिए ना। एसआईटी की
हाँ।
देखिए,
रिपोर्ट को एक चीज बताइए, ओपन पब्लिश किसने किया?
हम्म। हम्म।
एसआईटी की रिपोर्ट को पब्लिश किसने किया? ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बताएं बैठे।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात कि सुप्रीम कोर्ट को नकारती है हाई कोर्ट, जिस याचिका को सुप्रीम कोर्ट नहीं लेती है उस याचिका को हाई कोर्ट ले लेती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसका मतलब आपने, आप हनन, आप खुद संविधान का,
और अगर फैसला संतुष्ट, एक मिनट, अगर फैसला संतुष्ट नहीं होगा तो सुप्रीम कोर्ट लोग जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन पहले मेरा कहने का मतलब है राम मंदिर तो पूरा बना दो, ध्वज तो लगा दो, शिखर तो लगा दो।
जी।
पुरानी मूर्ति का हिसाब तो दे दो।
हम्म।
ये नई, ये मुद्दा साधु संतों के मुद्दों को दबाने का है मौलाना साहब, ये आप मानो।
मतलब क्या लोगों को बरगलाया जा रहा है?
नहीं नहीं, ये मुद्दा जो मुद्दा साधु संतों ने उठाया था अभी राम मंदिर मौलाना साहब, उस मुद्दे को इन्होंने दबाने के लिए मुद्दा उठाया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं हर बार मुसलमान सब देखो, राम रा, बाबा रामदेव को बचने के लिए ओ, ओ, ओबीसी से ओवैसी सुनाई दिया, तो मुसलमान बचने का तरीका है।
जी। हम्म।
हम इधर बचने नहीं देंगे। पहले आप हिंदुओं के मुद्दे पे तो आओ।
हम्म।
आप बार बार काशी मथुरा जा रहे हो, काशी मथुरा में भी कौन जाएंगे?
हम्म।
दारू और मांस खाने वाले,
हम्म।
वही लोग पहुंचाओगे। तो मैं
कह रहे हैं वो ईदगाह भी अब मंदिर के ऊपर बना हुआ है।
मैं क्या कह रहा हूं, आप सब करो,
हम्म।
भाई सुप्रीम कोर्ट का हमने बयान माना बाबरी पे
लेकिन कोर्ट सुप्रीम को
हाँ।
भी, तो सुप्रीम कोर्ट इस पे भी बयान देगी। हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, ये दोनों ही पक्ष सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इलाहाबाद के को जो फैसला आया है वो फैसला भी आने दीजिए, पब्लिक को आने दीजिए पब्लिक के बीच में, फिर उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई जाएगी, उसके बाद में उसके
हम्म। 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 हम्म।
पहले भाई अर्जी हम दोनों लगाएंगे भाई, फिर राम मंदिर पूरा बनवाओ, बड़े बाबरी मस्जिद पूरी बने।
चलिए।
जब तक बाबरी मस्जिद पूरी नहीं बन जाती, राम मंदिर पूरी नहीं बन जाती, वह सही हाथों में नहीं पहुंच जाती, तब तक ये फैसला नहीं आने देंगे।
हम्म। हम्म।
और जहां तक रहे इसकी जांच का फैसला, मैं एक बात पूछता हूं, जहां तक रहे इसकी जांच का फैसला, देखो अगर आप मस्जिद हट की जगह हटाओगे तो फिर कोर्ट आपको फिर कहीं ना कहीं मुसलमानों को ज़मीन देगी, जो को हक की, मैं आज जो बोल रहा हूँ, फिर उन्हें वहीं जगह मिल जाएगी, तो इनको एक नई मस्जिद मिल जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
क्या मिल जाएगी?
नई मस्जिद मिल जाएगी।
हाईटेक मस्जिद मिल जाएगी।
हम्म।
इनकी कोई, इनको कहीं ना कोई नुकसान नहीं है।
हम्म।
लेकिन जो एक इनका नुकसान मालूम क्या है कि जो इबादत घर है उसे कुछ लगाव होते हैं पुराने।
हम्म।
जैसे ऐसे नरेंद्र मोदी को दया ना आई, आपको पता है कॉरिडोर बनाते हुए सौ दो सौ साल पुरानी मूर्तियां नहीं तोड़ी गई थी, पंद्रह पंद्रह सौ साल, हजार हजार साल पुरानी मूर्तियों को तोड़ दिया गया, बिखरा दिया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
दुख हुआ हमें, हमारे शंकराचार्य ने इसका विरोध किया।
हम्म।
उसी प्रकार, उसी प्रकार एक को, एक शिव को बनाने के लिए उन्होंने पचास शिव को तोड़ दिया, भगवान को तोड़ दिया। मध्य प्रदेश में देखिए, तो मैं वही कह रहा हूं कि ये सिर्फ इस तरह की हरकतें करके देवी देवताओं से अपमान करते हैं, छेड़छाड़ करते हैं।
हम्म। हम्म।
हम आपको एक चीज़ बता दें, जब तक हमारे राम मंदिर संपूर्ण नहीं बनेगी, हमारे वहाँ पर अभी देखिए मंदिर में भक्तों को भेजना शुरू कर दिया गया है, मंदिर पूरा बनाया नहीं है, ध्वज लगाया नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है, वो रोक भी नहीं रहे हैं जनता को। गलत काम कौन करवा रहा है? सरकार की सरकार कम से कम साधु बैठा हुआ है, वो कह दे भाई मंदिर नहीं बना है, आप मत जाओ, अभी मंदिर बनवा लेने दो, पाँच पैसा हमने चुनाव के लिए कर दिया, कोई बात नहीं, फिर बाबरी मस्जिद बनवा दो, वो भी कोर्ट का फैसला है।
हम्म। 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 हम्म।
और ये बताइए, बाबरी मस्जिद के जितने पक्षकार है वो गांजा भांग पी सो गए हैं क्या? मर गए हैं क्या?
हम्म।
वो जिंदा नहीं है? कब, कब, कब्रों में है क्या? कहाँ गए उनके पक्षकार जिन्होंने ये फैसला लेके आए, जिनको पाँच एकड़ जमीन मिली थी, वो सारे लोग कहाँ हैं?
हम्म।
अगर वो सारे लोग एक हफ्ते में नहीं आते हैं तो उस ज़मीन पे जाके मैं धरना करूंगा।
हम्म। हम्म। अच्छा चलिए।
हम दोनों जोड़ी जाएंगे बाबरी मस्जिद।
पंडित जी, एक, एक आपको उदासीनता की बात और बता दें कि इस देश में ये एक एकता भाईचारा रहेगा, पर इन्होंने कि मुझे एक रिपोर्ट देखकर और एक बयान देखकर और क्या कहते हैं दर्द हुआ और दुख हुआ कि जो नई बाबरी मस्जिद बनाई जा रही है उसमें कुरान जो रखा जाएगा वो भगवा कलर का रखा जाएगा।
हम्म। हम्म।
ये आस्था से आज प्रश्न है, एक सवाल है मेरे कि ये क्या हमारी आस्था से खिलवाड़ नहीं है?
क्या ऐसा होने देंगे पंडित जी, क्या बोलेंगे इस पर?
देखिए, जो इनके इमाम काबा मौलाना की बात है वो वहाँ पे होगा।
हम्म अच्छा।
और जहाँ तक है इनके लिए सुप्रीम कोर्ट खुला है, ऐसा कोई भी चीज़ ना करो कि जिससे आत्मा को ठेस पहुँचे।
हम्म हम्म
और भगवा में कुरान कैसे अच्छा लग सकता है यार?
जी।
भगवा में राम का प्रतीक, मतलब राम मुसलमान थे, ये लोग साबित करना चाह रहे हैं क्या भाई? मैं ऐसे में सहमत नहीं हूँ भाई, मैं नहीं जाता, नहीं नहीं नहीं, नहीं।
हम्म हम्म
भगवा पे सिर्फ राम रहेंगे, हरे में अल्लाह है।
हम्म हाँ, जो जिसका रंग है वो जी।
अरे हरे में अल्लाह रहे, इनको हरे से दिक्कत थी, अब ये भगवों को भी अल्लाह मिला रहे हैं।
हम्म
मोदी जी पक्के मुसलमान बन रहे हैं।
अच्छा, चलिए चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
हमें तो ये सब बधाई हो, मोदी जी आ रहे हैं मुसलमान बन के, बधाई हो।
दोनों लोग हमारे साथ मौजूद थे, तमाम सवालों के जवाब दिए, लेकिन इन दोनों ने आज वो चीज़ साबित कर दी जो जंग आज़ादी के वक्त हुआ था। मुझे वो बात याद आ रही है कि जब एक पंडित को मारा गया था और एक मौलाना को मारा गया था, तो दोनों ने एक दूसरे से उस वक्त आके पूछा था, क्या पंडित जी तुम्हें भी मारा गया है? मौलाना से पूछा गया क्या तुम्हें भी मारा गया? तो दोनों ने कहा कि मुझे भी मारा गया था और मुझे भी मारा गया था। तब जाके जब दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा, उसके बाद जंग आज़ादी लड़ी, तो वो जंग आज़ादी सफल हुई और आज हम सब आज़ाद भारत में जी रहे हैं। तो वो तस्वीर कहीं ना कहीं आज फिर देखने को मिली है। आप वीडियो को देखकर क्या कुछ सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताइए। देखते रहिए पीआरबी।